हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का Hello Teachers पर। और स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट और कल की क्लास का ही एक अगला पॉइंट हमें मिलने वाला है। ओके ओके ज्योत्सना जी, बिल्कुल पता चल गया है आपकी गुजारिश, आपकी चीज़ें। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। एक बार मुझे आप लोग बता दीजिए कि वॉइस क्लियर आ रही है या नहीं आ रही है, फटाफट से सभी लोग। चलो तो वॉइस क्लियर आ रही है, मैं चेक कर चुका हूँ। अब आगे स्टार्ट करते हैं। आपके कमेंट के लिए मैं मोबाइल पर कमेंट भी देख रहा हूँ, बस एक मिनट। हम्म चलिए तो बेसिक इंट्रो Hello Teachers पे इस समय पर आप हैं जो है इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म Unacademy का एक हिस्सा, और इसी Unacademy ऐप पर आप मुझे फॉलो करते हुए चल सकते हैं Mahendra Singh Mehra के नाम से। Unacademy ऐप पर आपको क्या मिलता है, तो आपको Unacademy ऐप पर मिलती हैं डेली लाइव क्लासेस। इसके अलावा आप देखते हैं live quizzes, test, structured course आपको देखने को मिलता है यहाँ पर, और मिलता है अनलिमिटेड एक्सेस, यानी कि एक सब्सक्रिप्शन और जितनी भी क्लासेस जो प्लस पर चल रही हैं सभी क्लासेस आप देख सकते हैं। ठीक, फ्री क्लासेस के तौर पर अगर हम देखते हैं तो स्पेशल क्लास और यूट्यूब की क्लास आपको फ्री प्रोवाइड करवाई जाती है। और इसके अलावा क्या मिलता है आपको, तो आप जानते ही हैं। इसके अलावा एक मिनट बस, मैं कुछ हम्म नए जो कोर्स चल रहे हैं उनको आप देख सकते हैं। सिलेबस उन प्लस क्लासेस में क्या क्या सिलेबस होने वाला है इन्हें देख सकते हैं। अपने आप को अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हो, प्रिपरेशन को ट्रैक करते हुए चल सकते हो। Unacademy ऐप का फ़ायदा क्या है, शेड्यूल प्री डिसाइडेड है, लैंग्वेज बैरियर नहीं है। आप विभिन्न प्रकार की अलग अलग भाषाओं में चीज़ों को देख सीख सकते हो। Unacademy ऐप पर आप वीडियो को लाइव देख सकते हो और वीडियो को डाउनलोड भी कर सकते हो। टीईटी सब्सक्रिप्शन के लिए कोड यूज़ कर सकते हैं M S M for ten percent discount. Coin का इस्तेमाल करना बिल्कुल मत भूलना। इसके बाद आपको दो साल का सब्सक्रिप्शन छः महीने के पैक पर मिल रहा है। कैसे, अभी आगे आपको पता चलेगा। Unacademy एडवांटेज, एजुकेटर से इंटरेक्शन का मौका, डाउट क्लियरिंग के लिए पूरा का पूरा एक कंप्लीट सेशन रखा जाता है। प्लस क्लासेस के अंदर हर चौथी क्लास आपको आपके डाउट क्लियर के लिए रखी जाती है। आप लाइव पोल टेस्ट क्विजेस में पार्टिसिपेट करते हो, पीडीएफ डाउनलोड करते हो। देखिए नया बैच स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, SuperTET का एक नया बैच है, पंद्रह तारीख से स्टार्ट हो रहा है, इसमें आप एनरोल्ड हो सकते हैं।
T E T T twenty चल रहा है, CTET, UPTET, REET, KVS, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। और फिर से बता रहा हूँ, दो साल का subscription M S M code use कर लेना है और पर मंथ दो सौ पच्चीस रुपये से कम पर भी आपको मिल जाएगा ये, ठीक। पूजा शुक्ला जी, शुभ संध्या जी, कैसे हो आप लोग? अनुराग भाई बिल्कुल मैं ठीक ठाक, और सभी दोस्तों को बता रहेंगे कि हाँ भैया सब कुछ क्लियर है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और आज की क्लास में क्या मिलने वाला है आपको, तो बौद्ध धर्म और जैन धर्म के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कल भी ये टॉपिक चला था, 120 क्वेश्चन के आसपास टोटल थे, 60 के आसपास हमने करे, शायद 50 से 60 क्वेश्चन आज भी हम करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, आज की उड़ान भरने को तैयार करते हैं और अपनी सीट बेल्ट बांध लीजिए। ये रहा पहला प्रश्न, बौद्ध शिक्षा का केंद्र कौन सा हमें मिल जाता है? फटाफट से आंसर भी बताते हुए आप चलेंगे। बौद्ध शिक्षा का केंद्र कौन सा हमें मिलता है? ठीक, चलो तो पहला पॉइंट आंसर आना शुरू हो गया। 16 का ए बता रहे हैं, नेहा ने ये बताया है, ठीक है, पूजा ने भी ये बताया, अनुराग भी बता रहे हैं। चलो देख लेते हैं, बौद्ध शिक्षा का केंद्र इन चारों ऑप्शन में से इंपॉर्टेंट है विक्रमशिला हमें मिल जाता है। वाराणसी, गिरनार या उज्जैन ये बौद्ध शिक्षा से संबंधित डायरेक्टली नहीं हमें मिलते, ठीक है। शिक्षा का केंद्र पूछा है तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय, जिसकी स्थापना किसने की थी? धर्मपाल ने करवाने का काम किया था। विक्रमशिला विश्वविद्यालय भी कहाँ मिलता है हमें? बिहार राज्य में ही ये भी स्थित है। शिवांगी जी गुड आफ्टरनून, ठीक है। चलिए तो अब अगले पॉइंट की ओर चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं क्या होने वाला है, क्या आपको मिलने वाला है। भारत में सबसे बड़ा स्तूप, बौद्ध स्तूप कहाँ हमें मिलता है? भारत का सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ पर स्थित है, बताइए जल्दी से। चलो आपके कमेंट देख देख रहा हूं मैं। हाँ, तो सांची एमपी में बता रहे हैं, देखते हैं। बिल्कुल, बौद्ध धर्म का जो सबसे बड़ा स्तूप हमें मिल जाता है वो कहाँ मिलता है? सांची में स्थित है, ठीक है। ये चीज यहाँ पर ध्यान रख लेना। इसमें क्या मिल जाता है? अशोक के द्वारा बनाया गया स्तूप हमें मिल जाता है। केंद्र में अर्ध गोलाकार निर्मित एक ढांचा मिलता है। सांची का स्तूप कहाँ पर है? ये अर्ध गोलाकार ढांचे का बना हुआ है और इसमें भगवान बुद्ध के अवशेष रखे गए हैं। ध्यान रखना, जो भी स्तूप होते हैं उन स्तूपों में क्या मिलते हैं? कुछ ना कुछ अवशेष हमें मिल जाते हैं गौतम बुद्ध के, ठीक है।
चलो अगला पॉइंट अगले प्रश्न की ओर देखेंगे हम, क्या मिलने वाला है अगला प्रश्न। जय हिंद, जय हिंद की सेना संध्या जी, देवेंद्र कुमार भाई खुश रहिए, अमृता जी गुड इवनिंग। चलो, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में सर्वप्रथम देवकी के पुत्र कृष्ण का वर्णन हुआ है? महाभारत, छंदोपनिषद, अष्टाध्याय या भागवत पुराण। ध्यान रख लेना, जो वैष्णव धर्म की हम बात करते हैं उसी की ही एक शाखा भागवत पुराण भी हमें मिल जाती है। तो क्या हमें मिलेगा? ठीक है, तो क्या हमें मिलेगा यहाँ पर? देवकी के पुत्र श्री कृष्ण का वर्णन सर्वप्रथम कहाँ पर हुआ? मधु ने बताया है डी, भागवत पुराण की बात चल रही है। बात तो ठीक है, भागवत पुराण श्री कृष्ण से संबंधित ही हमें मिलेगा, लेकिन याद रखना है आपको, क्या याद रखना है कि यहाँ पर आंसर छंदोपनिषद हमें मिल जाता है। आंसर क्या मिलेगा? छंदोपनिषद। ठीक है, ये चीज यहाँ पर बिल्कुल ध्यान रखते हुए चलना। यहाँ पर पूछा गया था सर्वप्रथम वर्णन कहाँ पर हुआ है। ठीक है, सर्वप्रथम वर्णन कहाँ पर हुआ है? छंदोपनिषद में हमें मिल जाता है, जो प्राचीनतम उपनिषदों में से एक और सबसे वृहद उपनिषद हमें मिल जाता है। क्या है ये? ये है सबसे वृहदाकार, सबसे बड़े आकार का उपनिषद, सबसे बड़ा उपनिषद ये कहा गया है। ठीक, चलिए अगले प्रश्न, अगले पॉइंट को देखते हैं, आसान सा मिलेगा। जैन समुदाय में प्रथम विभाजन के श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो यहाँ पर थोड़ी कहानी मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से हमें मिलेगी। कहानी ये मिलती है कि जब चंद्रगुप्त मौर्य हमें मिल जाता है, ठीक है, सीएम मतलब चंद्रगुप्त मौर्य, और ये एक मौर्य क्या ले लेता है? संन्यास ले लेता है। संन्यास कौन दिलवाता है इसको? भद्रबाहु संन्यास दिलवाता है। और ये दोनों मिलकर के कहाँ चले जाते हैं? दक्षिण भारत चले जाते हैं। जब ये संन्यास लेकर दक्षिण भारत चलते हैं तो उत्तर भारत में जो संन्यासी है, जो, जो उत्तर भारत में संन्यासी हमें मिल जाता है, ठीक है, वो संन्यासी किसकी स्थापना करते हैं? श्वेतांबर की स्थापना करते हैं। जबकि दक्षिण भारत के जो संन्यासी हैं वो क्या कहलाए गए थे? दिगंबर कहलाए गए थे। ठीक, आंसर देख लेते हैं, वो है स्थूल भद्र। भद्रबाहु दक्षिण भारत दिगंबर संप्रदाय के संस्थापक माने जाते हैं और स्थूलभद्र उत्तर भारत यानी कि श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक माने जाते हैं। क्लियर यहाँ तक का पॉइंट बताइए भाई जल्दी से सभी लोग, यहाँ तक का पॉइंट क्लियर हो चुका है। अगले प्रश्न, अगले पॉइंट की हम बात करेंगे।
भारत में सबसे प्राचीन विहार क्या है? अब ये विहार क्या होता है, ये इसकी बात भी हम कर लेते हैं। विहार ये बौद्ध धर्म से संबंधित हमें मिलता है और विहार बौद्ध भिक्षुओं का क्या मिलता है हमें? निवास स्थान कहा गया है। ठीक, ये बिल्कुल से याद रखते हुए चल लेना कि जो प्राचीन विहार हैं वो बौद्ध भिक्षुओं के निवास स्थान कहे गए हैं। तो कहाँ है ये? नालंदा, उदंतीपुर, विक्रमशिला या भाजा। क्या आंसर मिलेगा? 65 का ए बता रहे हैं। चलिए, तो बिल्कुल यहाँ पर हम देखते हैं ए नालंदा। ठीक है, सबसे प्राचीन विहार, क्योंकि नालंदा क्या मिलता है? एक विश्वविद्यालय भी मिलता है, वो विश्वविद्यालय जिसकी स्थापना करने का काम कौन कर रहा है? गुप्त वंश का राजा कुमार गुप्त। ठीक है, गुप्त वंश का राजा कुमार गुप्त जिसकी स्थापना करने का काम कर रहा है, तो ये बौद्ध विहार भी हमें मिल जाता है। अगला पॉइंट अगले प्रश्न की ओर। प्रथम जैन महासभा का आयोजन कहाँ पर हुआ था? पहली बार जैन महासभा का आयोजन कहाँ पर हो रहा है? आंसर की हम बात करेंगे। पहली जैन महासभा का आयोजन कौन कर रहा है, कहाँ पर हुआ था, दोनों पॉइंट पर चर्चा करते हुए चलेंगे। आंसर देख रहा हूँ 66 का बी वल्लभी बता रहे हैं, 66 का ए है, ए है, बी है। राज सोनकर भाई, राधे राधे राज भाई, राधे राधे, कैसे हो? और सब कुछ ठीक ठाक, बढ़िया, स्वस्थ, तंदुरुस्त और मस्त हो गए उम्मीद करता हूँ। आंसर की बात करेंगे, जैन महासभा का आयोजन पाटलिपुत्र में हमें मिलता है। कहाँ मिलता है? पाटलिपुत्र में। और इस समय जिस राजा ने आयोजन करवाया था वो राजा कौन हमें मिलता है? उसका नाम है चंद्रगुप्त मौर्य नाम के राजा ने आयोजन करवाया था पाटलिपुत्र में। और इस पाटलिपुत्र में जब आयोजन हुआ तो अध्यक्ष कौन था? तो मैं फिर से कह रहा हूं, चंद्रगुप्त मौर्य संन्यास ले रहा है, भद्रबाहु के साथ दक्षिण भारत चला गया। तो उत्तर भारत में किसे छोड़ के गया? जो वहां अध्यक्ष था, और उसका नाम हमें मिलता है स्थूल भद्र नाम के व्यक्ति ने। ठीक, ये पॉइंट बिल्कुल ध्यान से याद रखते हुए चलिएगा, स्थूलभद्र नाम के व्यक्ति ने। अगला पॉइंट आगे कंटिन्यू करेंगे। दूसरी जैन महासभा का आयोजन कहां पर हुआ था? चलो भैया यार, ये तो बौद्ध और जैन से संबंधित टॉपिक है भाई। आज बौद्ध धर्म और जैन धर्म से संबंधित टॉपिक हमें मिलते हैं ये।
ठीक, आंसर क्या मिलेगा? <laughs> बस राज भाई तुम्हारे सामने है, तो आंसर बिल्कुल ठीक है। दूसरी जैन महासभा का आयोजन वल्लभी में हो रहा है। दूसरी जैन महासभा का आयोजन कहाँ? वल्लभी में हो रहा है। और जिस समय पर वल्लभी में आयोजन हुआ उस समय पर अध्यक्ष कौन मिलता है हमें, इसकी भी बात करते हुए चलेंगे। तो इस समय पर अध्यक्ष कौन मिलता है, वो है देवार देव देवार्धि क्षमाश्रवण। ठीक है, देवार्धि क्षमाश्रवण नाम का व्यक्ति वल्लभी में जैन महासंगति का आयोजन और अध्यक्षता करने का काम कर रहा है। ठीक, क्लियर। तो दो संगतियां काफी इंपॉर्टेंट हैं, आपसे जैन धर्म के संबंध में पाटलिपुत्र और वल्लभी पूछ लेता है। ठीक, जैन साहित्य का संकलन किस भाषा और किस लिपि में हुआ? भाषा क्या थी जो बोली जा रही बोली जाती है, और लिपि क्या थी जो लिखी जाती है? बताइए क्या होगा। सिनी जी, हेलो सिनी, कैसे हो? हाँ प्रिया जायसवाल बिल्कुल सही बोले, वल्लभी में संकलन हुआ था, बिल्कुल ठीक है। वल्लभी में में जो था वो धर्म ग्रंथों का अंतिम रूप से लिपिबद्ध किया गया। ठीक, वल्लभी में क्या किया गया? जैन धर्म से संबंधित, जैन महासभा से संबंधित जो धर्म ग्रंथ थे उनका क्या किया गया? अंतिम रूप से लिपिबद्ध किया गया था इनको। ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखना। अगले पॉइंट और इसका आंसर हम देख लेते हैं क्या आपको मिलेगा और क्या आप आंसर बताने वाले हैं। अब बुक का पीडीएफ बोल रहे हो या फिर जो मैं क्लास में करवा रहा हूँ उसका पीडीएफ पूछ रहे हैं? पूजा, कौन सा पीडीएफ पूछना चाह रहे हैं? क्लास में जो मैं करवाता हूँ उसका पीडीएफ मैं आपको सेंड कर देता हूँ। कहाँ सेंड करता हूँ? टेलीग्राम चैनल पर मिल जाता है। चलो अगला पॉइंट है, आगे कंटिन्यू करते हैं। आंसर है बी पॉइंट, जैन धर्म में जो भाषा इस्तेमाल की गई थी वो भाषा कौन सी थी? प्राकृत भाषा हमें मिलती है। ठीक है, भाषा कौन सी थी? प्राकृत भाषा हमें मिल जाती है। और जो लिपि थी वो अर्धमगधी हमें मिल जाती है। लिपि कौन सी मिलती है? अर्धमगधी लिपि हमें मिल जाती है। ठीक है, क्लियर। ये पॉइंट बिल्कुल याद रखते हुए चल लेना। अगला पॉइंट है, आगे कंटिन्यू करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक अन्य तीनों के समकालीन नहीं था? मतलब जिस समय बिंबिसार था क्या गौतम बुद्ध भी थे? क्या उसी समय पर मिलिंद भी था? क्या उसी समय पर प्रसन्न प्रसेनजीत भी थे? बताओ जल्दी से आंसर क्या होगा। इन तीनों में से कौन सा है जो इनके ग्रुप का नहीं था? ठीक है, उसको अलग कर दो भैया, तो हमारे क्या है ग्रुप के ही नहीं हो।
बिल्कुल सही बात आ रही है यहाँ पर। 69 का आंसर है मिलिंद। ठीक, मिलिंद, मिलिंद कौन था? हिंद यूनानी राजा हमें ये मिलता है, हिंद यूनानी राजा हमें मिल जाता है मिलिंद की जब हम बात करते हैं। बाकी तीनों की अगर हम बात करें तो ध्यान रख लेना, ध्यान रख लेना कि बिंबसार, गौतम बुद्ध और प्रसन्न सेनजीत ये एक दूसरे को जानते थे और गौतम बुद्ध के मित्र प्रसेनजीत हमें मिल जाते हैं और बिंबसार गौतम बुद्ध से रूबरू भी हुए थे। ठीक है, ये चीज यहाँ पर ध्यान रख लेना। चलिए, प्रसेनजीत कौन थे, चलो इनके बारे में लिख लेता हूँ। ये कौशल के राजा थे, कौशल जिसकी राजधानी क्या मिलती है हमें? श्रावस्ती हमें मिलती है। और श्रावस्ती जहां गौतम बुद्ध ने क्या दिए थे? सर्वाधिक उपदेश दिए थे। तो गौतम बुद्ध ने सबसे ज्यादा उपदेश कहाँ दिए? श्रावस्ती में। तो ऐसे ही नहीं वहां पर उपदेश दे दिए कि यार मन कर रहा है तो वहीं चले गए। कारण क्या था उपदेश देने का? कारण ये था कि श्रावस्ती नाम की जगह पर उनका मित्र रहता था, तो वो बार-बार वहां जाते रहते थे। मिलिंद यूनानी राजा जिसने सर्वप्रथम क्या चलवाए थे? सर्वप्रथम सोने के सिक्के चलवाने का काम किया था भारत में। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, शिवांगी ने बता दिया, आशुतोष जी सी बता रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। चलो अगले प्रश्न, अगले पॉइंट की ओर आगे कंटिन्यू करते हैं। विचार करो, वर्धमान महावीर की माता लिच्छवी के राजा चेटक की पुत्री थी। ठीक, दूसरा, चलो दूसरा तो है ही नहीं, दूसरा स्टेटमेंट छोड़ दो, मिस हो रखा है ये। तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ बनारस के थे। और बताओ भैया, खई के पान बनारस वाला कहाँ के थे ये पार्श्वनाथ? पार्श्वनाथ के कहने पर ही महिलाओं को प्रवेश देना शुरू किया गया था जैन धर्म में। बताइए क्या इसका सही जवाब हमें मिलेगा? क्या इसका सही जवाब हमें मिलेगा? तो जैन धर्म के संस्थापक महावीर स्वामी की अगर हम बात करते हैं तो ध्यान रखो, महावीर स्वामी का जन्म वैशाली में हुआ था। इनकी माता का नाम त्रिशिला था। और त्रिशिला क्या मिल जाती हैं? त्रिशिला लिच्छवी के प्रधान, लिच्छवी के राजा चेटक की पुत्री नहीं थी, ये इनकी बहन थी। क्या थी? चेटक की बहन थी ये। ठीक है, पिता कौन थे इसके? जात्रिक कुल के प्रधान जो चेटक की पुत्र थी। और चेटक के पिता कौन थे? तो ध्यान रख लेना, जांत्रिक कुल के प्रधान थे इनके पिताजी, ठीक है। चेटक जात्रिक कुल के प्रधान हमें मिल जाते हैं, ठीक। तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ बनारस के थे, बिल्कुल ठीक है। तो आंसर दो और तीन यहाँ दिया गया क्योंकि दूसरा स्टेटमेंट नहीं है, तो आंसर आपका तीसरा सही हमें मिल जाता है। बात समझ में आ रही है यहाँ तक? तो सेशन को फटाफट से लाइक करो, अपने दोस्तों को तक शेयर करो, बता दो सबको कि क्लास शुरू हो चुकी है। लिच्छवी सिस्टर थी उनकी, बिल्कुल ठीक यहाँ पर बात बोली है संध्या ने। चलिए अगला पॉइंट है, आगे कंटिन्यू करेंगे, अगले प्रश्न की ओर चलेंगे। प्राचीन भारत के बौद्ध मठों में परवन नामक समारोह आयोजित किया जाता था, क्यों आयोजित किया जाता था परवन? बताओ यहाँ तक आशुतोष शर्मा क्या बोल रहे हैं? <laughs> चलो बताइए क्या इसका आंसर मिलेगा हमें? ठीक, परवन आंसर देखते हैं, आप क्या आंसर दे दोगे यहाँ पर, क्या आंसर आप दे रहे हो? हाँ बिल्कुल, Unacademy पर क्लास चलाइए ना, तो Unacademy पर क्लास चल रही है। कौन कौन है यहाँ पर? मनोहर राज चौधरी जी। Unacademy ऐप पर जब हम बात करते हैं तो Unacademy ऐप पर जो क्लास होती है, एक मॉर्निंग में सुबह आठ बजे क्लास होती है और एक इवनिंग में रात को आठ बजे क्लास होती है, ठीक है। मॉर्निंग में और इवनिंग में रात को आठ बजे क्लास होती है। आंसर देखते हैं, आंसर है बिल्कुल बी पॉइंट है, ठीक है। परवन क्या है? एक समारोह किस समय पर होता था? चौमास के समय पर। सुना नाम चौमासा, जब बारिश का समय होता था, जून जुलाई अगस्त सितंबर के आसपास का। तो वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवास के समय भिक्षुओं द्वारा जो अपराध किए जाते थे उन अपराधों की वो स्वीकृति करते थे कि हाँ मैंने ये अपराध किया है, उसको परवन नाम दिया जाता था। तो याद रख लेना यहाँ पर, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट आगे कंटिन्यू करते हैं, क्वेश्चन नंबर 72। कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में जो बौद्ध संगति आयोजित हुई थी उसकी अध्यक्षता किसने की थी? बहुत ही सिंपल, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, आपको यहाँ से मिल गया है। कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध संगति कौन सी हुई थी? फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी। कश्मीर में कहाँ पर हुई थी? कश्मीर में हो रही है कुंडल वन नाम की जगह पर यह बौद्ध संगति हो रही है। और अध्यक्ष कौन थे? बहुत सही, बहुत आसान क्वेश्चन, वसुमित्र अध्यक्ष हमें मिल जाते हैं। और एक और पॉइंट, उपाध्यक्ष कौन थे? लगे हाथ उपाध्यक्ष की भी चर्चा कर ही लेते हैं। बताइए भाई जल्दी से, उपाध्यक्ष कौन थे?
ठीक, कनिष्क के शासनकाल में जो बौद्ध संगति आयोजित हुई थी उसमें अध्यक्ष वसुमित्र थे और उपाध्यक्ष हमें मिल जाते हैं वो थे अश्वघोष। उपाध्यक्ष कौन? अश्वघोष हमें मिलते हैं। बिल्कुल सही बात यहाँ पर रमित राज ने बोली है, नीतीश ने बता दी, शिवांगी ने बता दी, सिनी ने बोला नहीं पता। तो सिनी आप पता चल गया होगा, भूलना मत। वसुमित्र किसके साथ आए थे? अश्व के साथ आए थे। अगला पॉइंट आगे कंटिन्यू करते हैं। बताओ, जैन धर्म में अहिंसा पर बल ने कृषकों को जैन धर्म अपनाने से रोका, क्योंकि कृषि में कीड़ों आ, कृषि में कीट और कीड़ों की हत्या होना शामिल होता है। बताओ, क्या यहाँ पर ये बात सही है? क्या ये दोनों बात सही है? और अगर दोनों सही हैं तो क्या ये एक दूसरे का परफेक्ट कारण भी बताती हैं? तो इस चीज को अगर हम देखें तो जैन धर्म के पांच क्या थे? आ, महाव्रत हमें मिल जाते हैं। क्या मिलते हैं? महाव्रत हमें मिलते हैं, जिनको पंच महाव्रत बोला गया। कौन कौन से महाव्रत? सबसे पहले मिलता है अहिंसा, फिर है सत्य, फिर है आस्तेय, फिर हमें मिलता है अपरिग्रह, और फिर हमें मिलता है वो है ब्रह्मचर्य। तो ये पंच महाव्रत है जिसमें अहिंसा सबसे पहला व्रत है और ये बिल्कुल पहला पॉइंट सही है और दूसरा पॉइंट भी बिल्कुल सही है। मतलब ए और आर दोनों सही है और ये दोनों एक दूसरे की बिल्कुल सही व्याख्या करते हैं, क्योंकि अगर आप अहिंसा करोगे तो खेती कैसे कर सकोगे, क्योंकि जब आप हल जोतते हो तो जमीन के नीचे बहुत सारे कीड़े मकोड़े उनका घर होता है। जब फसल काटते हो तब भी क्या होती है, हत्या होती है, क्योंकि जैन धर्म के अनुसार पेड़ पौधों में भी जीवन होता है। तो इसीलिए आंसर क्या मिलता है यहाँ पर, ए बिल्कुल सही जवाब मिल जाता है। हाँ बिल्कुल, व्यापारियों ने इसे ज्यादा अपनाया था, बिल्कुल सही बात यहाँ पर बोल रहे हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, अगले पॉइंट की ओर कंटिन्यू करते हैं। Good morning Nancy ji, good morning. अष्टांगिक मार्ग की संकल्पना, ठीक है, अष्टांगिक मार्ग की संकल्पना किसने की थी, किसका अंग था, ये बताओ। यहाँ पर क्या मिलेगा? अष्टांगिक मार्ग। अष्टांगिक मार्ग जिसे अष्टांग मार्ग भी बोला गया था, जिसे अष्टांग मार्ग भी बोला गया था, क्या क्या मिल जाते हैं इसमें? आठ सोपान हमें मिल जाते हैं। सोपान इन सेंस की आठ मार्ग बताए थे।
भगवान बुद्ध ने। किसने बताए थे? गौतम बुद्ध ने आठ तरीके बताए थे जिससे जीवन जिया जा सकता है और अहिंसा भी और दूसरों को नुकसान भी नहीं पहुंचाएगा। तो वो क्या बोला गया था? तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ, सम्यक सबके आगे आएगा, सम्यक दृष्टि, फिर है सम्यक संकल्प, फिर लिख लेना सम्यक वाणी, सम्यक कर्म, फिर आपको मिल जाता है सम्यक, क्या मिलेगा? सम्यक आजीव, फिर आपको मिलेगा सम्यक व्यायाम, फिर आता है सम्यक स्मृति और लास्ट है सम्यक समाधि। ठीक है, तो ये आठ तरीके इन्होंने बताए थे और ये आठ तरीके किसका अंग मिलता है हमें? धर्म चक्र परिवर्तन सूत के विषय वस्तु का। ठीक है, किसका मिलते हैं? धर्म चक्र परिवर्तन के विषय वस्तु का मिलते हैं। चलिए चलिए, अरे कोई बात नहीं Nancy, good morning, good morning. ठीक है, चलो क्लियर हो गया यहाँ तक। धर्म चक्र परिवर्तन सूत्र के विषय वस्तु का अंग मिलते हैं आठ तरीके जिससे कि व्यक्ति मोक्ष की प्राप्ति कर सकता है अगर वो अपनी वाणी, मन, वचन, अपने कर्मों को कंट्रोल करे, अपने रहन सहन और अपने आप, अपने शारीरिक तंदुरुस्ती को स्वच्छ ठीक रखे, अपनी स्मृति और अंत में समाधि सही रखे। तो अगला मिलिंद पन्हो मतलब है मिलिंद के प्रश्न। राजा मिलिंद और किस बौद्ध भिक्षु के बीच, किस बौद्ध भिक्षु के बीच संवाद है? राजा मिलिंद इस समय पर क्या कर रहे हैं? राजा मिलिंद इस समय पर बौद्ध धर्म को अपनाने की बात कर रहे हैं। शिवांगी ने सबसे बढ़िया बोल दिया है, यहाँ पर आंसर सही है। चलो, तो सही जवाब क्या मिलता है हमें? मिलिंद पन्हो, राजा मिलिंद जिसका एक और नाम है वो है मेनेंडर। मेनेंडर जो कि कौन सा राजा हमें मिलता है? हिंद यूनानी राजा हमें मिलता है। ठीक है, हिंद यूनानी राजा। तो ये नागसेन सही जवाब हमें मिल जाता है। कौन है? नागसेन और बौद्ध भिक्षु के बीच में एक चर्चा, एक वाद विवाद का अध्याय हमें मिलता है। अगला पॉइंट, महायान बौद्ध धर्म में बोधिसत्व अवलोक अवलोकितेश्वर को और किस अन्य नाम से जानते हैं? ठीक, बताइए आंसर क्या मिलेगा यहाँ पर। थोड़ा टिपिकल क्वेश्चन यहाँ पर मिलेगा, लेकिन फिर से मैं कहूँगा कि थोड़े से बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आपको मिलेंगे यहाँ पर। महायान में बोधिसत्व अवलोकितेश्वर को किस नाम से जाना जाता है? तो ध्यान रखना, पद्मापणि के नाम से जाना जाता है। ठीक है, किस नाम से? पद्मपाणि के नाम से जाना जाता है ये।
चलो अगला पॉइंट है, गौतम बुद्ध ने जो सीखे, जो तरीके बताए थे वो बोधिसत्व के अंदर आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों किसमें विश्वास करते थे? ये फिर से है, कर्म पुनर्जन्म, मृत्यु के पश्चात मोक्ष संभव है, स्त्री पुरुष दोनों मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं, या जीवन में मध्य मार्ग सबसे बढ़िया है। बताओ क्या कहते थे यहाँ पर बौद्ध धर्म और जैन धर्म? सिनी कितने क्वेश्चन, कल का जो टॉपिक हमें मिल रहा था ना साठ क्वेश्चन, उसके आगे को कंटिन्यू कर रहे हैं हम यहाँ पर, ठीक है। जब हम बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों की बात करते हैं तो ध्यान से समझ लेना, मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ बौद्ध और यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ जैन धर्म, ठीक। तो दोनों के दोनों ये मानते थे कि स्त्री पुरुष दोनों को मोक्ष की प्राप्ति संभव है, लेकिन ध्यान रखना बौद्ध जन्म धर्म परमात्मा को नहीं मानता था, जैन धर्म भी परमात्मा को नहीं मानता था। बौद्ध धर्म आत्मा को भी नहीं मानता था, लेकिन जैन धर्म क्या मानता था? आत्मा पर विश्वास रखता था। बौद्ध धर्म भी पुनर्जीवन की बात कर रहा है और जैन धर्म भी पुनर्जीवन की बात करता है, ठीक है। ये चीज बिल्कुल यहाँ पर ध्यान रखते हुए चलना, ठीक है। Unacademy पर लूसेंट ही करवा रहे हैं क्या सर? आ, मोहन राज चौधरी जी Unacademy पर लूसेंट अभी नहीं करवा रहा हूँ, लेकिन सोच रहा हूँ कुछ अगले हफ्ते से आपको वहां पर भी कुछ नया देखने को मिलेगा। बौद्ध धर्म के महायान और हीनयान संप्रदायों में सबसे मौलिक अंतर कौन सा है? बौद्ध धर्म में एक है महायान जो कि नवीन विचारधारा को फॉलो करता है, और एक है हीनयान जो कि प्राचीन विचारधारा को फॉलो करता है। तो दोनों में सबसे बढ़िया अंतर कौन सा मिलेगा, बताइए क्या होगा इसका सही जवाब? नैन्सी टॉपिक एक दिन पहले, तो कल हम क्या टॉपिक करने वाले हैं, एक मिनट आपको मैं बता देता हूं। एक दिन पहले ही जब आप टॉपिक की मांग कर रहे हो तो कल हम मौर्य वंश के बारे में पढ़ेंगे। कल किसके बारे में करने वाले हैं हम? मौर्य वंश के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो पढ़ के आइएगा। आंसर है सी पॉइंट, देवी देवताओं की पूजा, ठीक है। दोनों में सबसे मौलिक अंतर है देवी देवताओं की पूजा। तो जब महायान की बात करते हैं तो महायान क्या करता था? मूर्ति पूजा करता था, जबकि हीनयान मूर्ति पूजा नहीं करता था। ये चीज याद रखते हुए चलना। अगला पॉइंट हम देखेंगे यहां तक। संध्या जी आप क्या बोल रहे हैं, मैंने देखा नहीं वाकई में।
इसमें क्वेश्चन करने, समझे बात समझ में नहीं आ गई, क्या कह रहे हो कि इसमें क्वेश्चन करने का मन नहीं करता ना, कुछ ज्यादा रहेंगे ऐसे से, प्लीज समझ में नहीं आया आप क्या कहना चाह रहे थे। फिलहाल इसका आंसर की बात करेंगे। जैन, जैन धर्म श्वेतांबर और दिगंबर संप्रदायों के बीच विभाजित कब हो गया, किसके समय पर? तो बिल्कुल याद रखना चंद्रगुप्त मौर्य के समय पर ही हो गया था, जब चंद्रगुप्त मौर्य संन्यास लेकर दक्षिण भारत को चला गया था। ठीक है, चलो अगला पॉइंट है, मैच करो पहली बौद्ध संगति और ये अध्यक्ष दिए गए हैं। तो पहली बौद्ध संगति में यहाँ पर राजा का नाम भी लिख लेता हूँ। पहली बौद्ध संगति के समय पर राजा हमें मिलता है वो है अजात शत्रु। दूसरी बौद्ध संगति के समय पर राजा हमें मिलता है वो है काला शोक। तीसरी बौद्ध संगति के समय पर राजा है अशोक और चौथी बौद्ध संगति के समय पर राजा है कनिष्क। पहली बौद्ध संगति महाकश्यप, बिल्कुल ठीक है। दूसरी बौद्ध संगति सर्वकामाक्षी मोगली, अरे यार तो सारे सारे ठीक हो गए। आंसर क्या आ चुका है, ए पॉइंट मिल चुका है आप लोगों को, ठीक, ए पॉइंट मिल चुका है। ठीक है, चलो अगला पॉइंट हम देख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, निम्नलिखित में से कौन सा धन, कौन सा धर्म पुनर्जन्म में विश्वास करते थे? अभी अभी बात हुई है, उम्मीद करता हूं आप लोग बता पाओगे कि पुनर्जीवन में विश्वास कौन-कौन करते थे। क्या आप पुनर्जीवन में विश्वास करते हो? ठीक है, चलो आंसर की बात कर लेते हैं। आंसर है तीनों विश्वास करते थे। हिंदू धर्म भी करता है, बौद्ध भी करता है, जैन भी करता है, तीनों विश्वास करते थे पुनर्जन्म की। एटी वन का ए आंसर मिलेगा यहाँ पर। समझ में आ गया पॉइंट यहाँ तक सब लोगों को? <laughs> अच्छा बताओ, चारों आयोजकों का सही क्रम क्या होगा? सबसे पहले किसने बौद्ध संगति आयोजित करवाई? कालाशोक ने? नहीं, सबसे पहले कौन था? अपने पिता को मारने वाला। अपने पिता को मारने वाला यानी कि अजात शत्रु। तो सबसे पहले अजात शत्रु आता है, फिर कालाशोक, फिर अशोक, फिर कनिष्क। आंसर डी सही जवाब मिलता है 84 का हमें। ठीक, अगला पॉइंट देखेंगे।
निम्न में से कौन सा एक त्रिपिटक का अंग नहीं है? त्रिपिटक का कौन सा एक अंग नहीं हमें मिल जाता है? तो त्रिपिटक के अंदर विनय पिटक नाम मिलता है, अभिधम सूत पिटक है, विनय पिटक, अभिधम पिटक, ये तीनों हमें मिल जाते हैं त्रिपिटक में। लेकिन जातक कथाएं नहीं है, ये बौद्ध धर्म के पुनर्जीवन से संबंधित हमें मिलती हैं। अगला पॉइंट, अगले प्रश्न को देखेंगे। यहाँ तक आंसर बिल्कुल आ चुका होगा ए सब लोगों का, ठीक है। ऋग्वेद, अब ध्यान से समझ लेना, ऋग्वेद में किन दो जैन तीर्थंकरों का उल्लेख मिलता है? ऋग्वेद में कौन-कौन से जै, जैन तीर्थंकर हैं जिनका उल्लेख हमें मिलता है? बताइए क्या होगा इसका सही जवाब? ऋग, ऋग्वेद में कौन-कौन से ऐसे तीर्थंकर हैं जिन जिनका उल्लेख हमें मिलता है? आंसर को हम देखेंगे 84 का डी बता रहे हैं, चलो हम चेक कर लेते हैं। आंसर है ए, ऋषभ देव और अरिष्टनेमी। ऋषभ देव मिलते हैं और कौन मिलते हैं? अरिष्टनेमी। ये पॉइंट बिल्कुल याद रखते हुए चल लेना, ठीक है। ऋषभ देव पहले, अरिष्टनेमी कौन से? बाईस बाईसवें तीर्थंकर थे। ऋषभ देव फर्स्ट थे और अरिष्टनेमी की बात करें तो ये ट्वेंटी सेकेंड बाईसवें तीर्थंकर हमें मिल जाते हैं, ठीक। अगला प्रश्न आगे कंटिन्यू करते हैं। मैच करो महावीर स्वामी और उनका नाम कहीं पर कैल कैवलिन मिलता है, कहीं जिन मिलता है, कहीं महावीर है, कहीं निग्रंथ है, उनका क्या मतलब है? ठीक है, उनका मतलब क्या क्या मिल जाता है, बताएंगे यहाँ पर आंसर, बताओ जल्दी से। सिनी क्या बोल रही हैं सर, नाम बोलने में किसको नाम बोलने में क्या हो गया भाई? चलो आंसर हम देख लेते हैं। इंग्लिश में थोड़ा सा यार जगह की कमी थी इसलिए इंग्लिश में नहीं मिला, आंसर बिल्कुल मिलेगा ए, ठीक है। कैविल का कैविल यही कहा जाता है जिसका मतलब होता है पूर्ण ज्ञानी, जिन मतलब जो जीत लेता अपनी इंद्रियों को, जिन। महावीर सबसे ज्यादा शक्तिशाली पराक्रमी, निग्रंथ मतलब जिसको कोई बांध नहीं सका है, ठीक है। अगला पॉइंट, महावीर स्वामी ने जैन धर्म जैन संघ की स्थापना कहाँ पर की थी? बताइए आंसर क्या होगा सही जवाब यहाँ पर। नैन्सी बताना है, 86 से आंसर शुरू करना है। सर इसके पहले क्वेश्चन का ऑप्शन अच्छा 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 <laughs> चलो कोई नहीं सीनियर, इस क्वेश्चन का बताइए। शिवांगी ने बता दिया सी है, नेहा ने 86 का बी बता दिया है, संध्या ने बताया है सी। तो महावीर स्वामी ने जैन धर्म की स्थापना पावापुरी में की थी। जैन संघ की स्थापना की बात कर रहा है ये। कहाँ पर की थी जैन संघ की स्थापना? कहाँ पर की थी? पावापुरी में की थी। जैन धर्म में कल्प सूत्र के अनुसार, देखो अब कहाँ से मिला हमें, ये मिला है कल्प सूत्र के अनुसार। कल्प सूत्र के अनुसार पावापुरी में एक साल महावीर स्वामी ने बिताया था। पावापुरी में क्या बिताया था? एक वर्ष महावीर स्वामी ने बिताया था और वहीं पर ही इन्होंने क्या कहा जाता है, जैन धर्म की स्थापना करी थी। पावापुरी को जैन धर्म का सारनाथ कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? जैन धर्म का सारनाथ पावापुरी को कहा जाता है। ये पॉइंट भी ध्यान रखते हुए चल लेना, ठीक है। अगला पॉइंट आगे कंटिन्यू करते हैं। महावीर स्वामी की मृत्यु हो गई हो तो उनके बाद जैन संघ का अगला अध्यक्ष कौन चुना गया था? ठीक, महावीर स्वामी की मृत्यु के बाद जैन जैन संघ का अगला अध्यक्ष किसे चुना गया? तो बताएंगे क्या आंसर हमें मिलेगा। फटाफट से आंसर बताना है, ठीक। राजा कुमार मालाकार, हेलो राजा कुमार भाई, रो क्यों रहे हो, सब ठीक ठाक है? चलो 87 का आंसर ए बता रहे हैं, सी बता रहे हो। अच्छा, पावापुरी में मंदिर भी है भाई, बहुत बढ़िया सीनी, फिर तो ठीक है, याद रहेगा आपको। आंसर बिल्कुल ठीक है, सुधर्मन हमें मिल जाता है। सुधर्मन महावीर स्वामी के 11 अनुयायियों में से एक हमें मिलता है सुधर्मन, जो आने वाले 22 वर्षों तक अध्यक्ष चुना गया, अध्यक्ष रहता है, ठीक है। आशुतोष शर्मा मेरे ही नाम से, महेंद्र सर के नाम से सर्च करोगे मैं आपको मिल जाऊंगा। अणुव्रत किस धर्म से जुड़ा हुआ है, बताइए जल्दी से, यहाँ पर आंसर क्या मिलेगा। और जो मेरे यहाँ पर कुछ पुराने स्टूडेंट्स हैं यार, बता दो इनको, ठीक है, टेलीग्राम का चैनल वैनल बता दो। महावीर स्वामी के अणुव्रत किस धर्म से जुड़ा हुआ है, अणुव्रत किसको कहते हैं? मैंने आपको पहले बताया था पंच महाव्रत, तो पंच महाव्रत को अणुव्रत भी कहा जाता है। पंच महाव्रत को क्या कहा जाता है? अणुव्रत भी कहा जाता है। तो अब समझ में आ चुका होगा आप लोगों को, अणुव्रत जैन धर्म से जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट, जैन ग्रंथ कल्प सूत्र को किसने लिखा था? जैन ग्रंथ कल्प सूत्र के रचयिता कौन हमें मिल जाते हैं, क्या रहेगा आंसर?
ठीक है, तो कल्प सूत्र में क्या मिलता है? कल्प सूत्र में जो तेईसवें तीर्थंकर थे पार्श्वनाथ, और जो चौबीसवें तीर्थंकर थे महावीर, इनका क्या लिखा गया है? जीवन परिचय, जीवन पर चर्चा की गई है। और इसके रचनाकार कौन मिलते हैं? तो ध्यान रखना, कल्पसूत्र भद्रबाहु ने लिखने का काम किया था। किसने लिखने का काम किया था? जो दक्षिण भारत चला गया भद्रबाहु, उसने लिखने का काम किया था कल्पसूत्र। ठीक है, चलिए भाई बहुत बढ़िया, अगले पॉइंट की ओर ध्यान रखेंगे। नहीं नहीं, यहाँ पर ओम गुप्ता भाई शीलभद्र नहीं, स्थूलभद्र नहीं, ये भद्र बाहु मिलेगा, क्योंकि देखो दक्षिण भारत गया संन्यास लेकर के, तो इसको बहुत टाइम मिला ये लिखने का। स्थूलभद्र ने खेतीबाड़ी शुरू कर दी थी। ठीक, दक्षिण भारत भद्रबाहु, तो भद्रबाहु क्या होता है? दिगंबर का एक तरीके से संस्थापक माना गया, और स्थूलभद्र क्या माना गया? श्वेतांबर का संस्थापक माना गया। और जो श्वेतांबर थे वो क्या करते थे? वो कृषि भी किया करते थे। ठीक है, अगला पॉइंट आगे कंटिन्यू करेंगे। परिशिष्ट पर्व जो कि जैन धर्म से संबंधित है, इसको लिखने का काम किसने किया था? अब बताओ, परिशिष्ट पर्व को लिखने का काम किसने किया था? जैन धर्म से संबंधित परिशिष्ट पर्व को लिखने का काम किया था, और वो थे हेमचंद्र नाम के एक व्यक्ति ने। ठीक है, किसने लिखा था? हेमचंद्र नाम के व्यक्ति ने। ठीक, नेक्स्ट पॉइंट है, आगे कंटिन्यू करते हैं फटाफट से। अगर सेशन पसंद आया तो लाइक और अपने दोस्तों के संग शेयर करो और आंसर बताइए। जैन रचना में सोलह, किस जैन रचना में सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है? कल हमने बौद्ध धर्म की बात की थी, कल हमने क्या पूछा था? बौद्ध धर्म पूछा था, तो अंगुत्तर निकाय मिला था, बौद्ध धर्म में अंगुत्तर निकाय मिला था। अब जैन धर्म पूछ रहे हैं। ठीक, बौद्ध धर्म में कौन सा मिला था? यहाँ पर मैं लिख लेता हूं बौद्ध धर्म, और आपने बताया था अंगुत्तर निकाय। ठीक है, अंगुत्तर निकाय मिलता है हमें। अब जैन साहित्य की अगर बात कर लें तो भगवती सूत्र में सोलह महाजनपदों की चर्चा मिलती है। जैन धर्म में अंगुत्तर निकाय में और सॉरी बौद्ध धर्म के अंगुत्तर निकाय में और जैन धर्म के भगवती सूत्र में सोलह महाजनपदों की चर्चा मिलती है। बिल्कुल ठीक है, अगला प्रश्न आगे कंटिन्यू करेंगे। जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित चार महाव्रतों में महावीर स्वामी ने पांचवा महाव्रत क्या जोड़ा? अब एक चीज और समझ लो, जो पंच महाव्रत हैं कौन है? सत्य, अहिंसा, सत्य भी लिख लो यहाँ पर, जो है सत्य, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, ये चार जोड़े गए थे पार्श्वनाथ के द्वारा। ब्रह्मचर्य जोड़ा गया था महावीर स्वामी के द्वारा। ठीक, आसान सा क्वेश्चन था, लेकिन आपको यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है कि महाव्रत किसने प्रतिपादित किए, तो महाव्रतों को देने का काम पार्श्वनाथ ने किया था। पार्श्वनाथ जो जैन धर्म के क्या थे, तेईसवें तीर्थंकर हमें मिल जाते हैं। अगला पॉइंट आगे कंटिन्यू करेंगे। जैन शिल्प कला का उदाहरण क्या है? उड़ीसा की बाघ गुफा, खड़गगिरी और हाथी गुफा मंदिर उड़ीसा में, आबू, माउंट आबू राजस्थान के दिलवाड़ा के मंदिर। देखो उड़ीसा में ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं, राजस्थान में दिलवाड़ा का मंदिर है, रणकपुर यानी कि जोधपुर राजस्थान में चौमुख मंदिर है, और कर्नाटक के श्रवण गोला गोल में गोमतेश्वर या बाहुबली की प्रतिमा है। क्या है? बाहुबली। बताओगे क्या यहाँ पर सही जवाब रहेगा इसका? तिरानवे का सही आंसर क्या मिलेगा हमें? बाहुबली की प्रतिमा पर महामस्तकाभिषेक किया जाता है। जो गोमतेश्वर आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर क्या होता है? महामस्तकाभिषेक, ठीक है, एक त्योहार मनाया जाता है महामस्तकाभिषेक का त्योहार बाहुबली की प्रतिमा के ऊपर। ठीक, तो आंसर हम देख लेंगे, बिल्कुल सही है, ये तीनों पॉइंट, चारों पॉइंट बिल्कुल सही है, चारों पॉइंट बिल्कुल सही यहाँ पर हमें मिलते हैं। बात समझ में आ गई सब लोगों को? क्लियर है पॉइंट? आगे कंटिन्यू करते हैं, अगले प्रश्न अगले पॉइंट को आप देखोगे। जैन धर्म के अंतिम राजकीय संरक्षण किस वंश के शासकों ने दिया था? बताइए जल्दी से। हाँ, गोमती रिवर कर्नाटक में नहीं है, कर्नाटक में कावेरी नदी है। बताइए क्या रहेगा आंसर? ठीक, आंसर की बात करते हैं, वो है सी, गुजरात के चालुक्यों ने अंतिम राजकीय संरक्षण प्रदान किया था, इसके बाद कोई राजा नहीं मिलता है। शुद्धोधन, महामाया, प्रजापति गौतमी, यशोधरा कौन है? ये बुद्ध का, अरे तो बुद्ध का परिवार है। देखें गौतम बुद्ध का परिवार कौन सही बता पाता है। गौतम बुद्ध के पिता का नाम था शुद्धोधन, बात बिल्कुल ठीक है। बुद्ध की माता महामाया ठीक हो गई, मौसी गौतमी होगी, अरे ये तो चारों के चारों ठीक है। तो आंसर एक दो तीन चार बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न अगले पॉइंट की ओर चलते हैं। मैच करो, पहला और दूसरा चन्ना कंठक अरार कराम रुद्रक, रामपुत्र या निरंजना? क्या बात है, यहाँ पर बड़े ही प्यारे क्वेश्चन है, ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। आप देखते हैं 96 का कौन आंसर सही बता पाता है। सेशन पसंद आए तो फटाफट से सेशन को लाइक करो, अपने दोस्तों के संग शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। कल को मौर्य वंश के बारे में हम पढ़ेंगे। बताइए क्या सही जवाब होगा, क्या सही जवाब होगा? चलो मैं एक मिनट रिफ्रेश कर लेता हूं ताकि मुझे भी दिखाई दे जाए आपके कमेंट। बिल्कुल, तो आंसर आ चुके हैं, बिल्कुल ठीक है, ए बिल्कुल सही जवाब हमें मिल जाता है। चन्ना गौतम बुद्ध का सारथी और दोस्त था। कंथक या कंठक नाम का गौतम बुद्ध का घोड़ा था जिसमें घर छोड़कर चले गए थे। गौतम बुद्ध के सबसे पहले जो गुरु थे वो अराल कलाम हमें मिल जाते हैं। रुद्रक रामपुत्र दूसरे गुरु हमें मिल जाते हैं। निरंजना नदी के किनारे पर इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है। अगला पॉइंट है, कौन सा सुमेलित नहीं है? आनंद उपाली बुद्ध के शिष्य थे, आम्रपाली बुद्ध की शिष्या थी। बताइए क्या आंसर मिलेगा यहाँ पर? चलो, कौन सा सुमेलित नहीं है तो आपको साफ साफ पता चला। देखो आनंद उपाली बुद्ध के शिष्य, ठीक है, आम्रपाली मुझे नहीं पता। सुजाता कठिन तपस्या के उपरांत बुद्ध को बुद्ध को भोजन कराने वाली कन्या, बिल्कुल ठीक है। राहुल बुद्ध का चचेरा भाई, ये गलत है, यही सही आंसर है। राहुल कौन था? बुद्ध का बेटा था और बुद्ध का चचेरा भाई, उसका नाम क्या था? उसका नाम था देवदत्त, ठीक है, उसका नाम क्या मिलता है हमें? देवदत्त नाम मिलता है। ये पॉइंट बिल्कुल ध्यान रखते हुए चल लेना, ठीक। तो चलो बुद्ध का खानदान यहाँ तक हो चुका है, अगला पॉइंट हम देखेंगे क्या होगा। महात्मा बुद्ध क्षत्रिय कुल से संबंध रखते थे। कौन सा क्षत्रिय कुल था वो? शाक्य, जांत्रिक, कौशल या कोली? क्या रहेगा सही जवाब बताएंगे जल्दी से सभी लोग यहाँ पर। निशा ने बता दिया था देवदत्त, ओके। ओम गुप्ता बोल रहे हैं 98 का शाक्य। अमृता ने बता दिया है, ओम ने बता दिया, निशा ने भी ए बता दिया, संध्या ने भी ए बता दिया है, गोलू ए, नीतीश, सिनी, अमृता, शिव सागर, नेहा मिश्रा और बाकी ये तो नाम दोबारा हो गए, ज्योति, अंजू, नैन्सी, ठीक है, अनुराग तो भैया अपनी दूसरी ही दुनिया में मस्त है, बहुत बढ़िया भाई, ठीक है। तो आंसर जितेंद्र तोमर, पिंकी तिवारी जी, राजकुमार ने भी बता दिया है, राजा कुमार ने। आंसर बिल्कुल ठीक है, ए शाक्य वंश से संबंधित है गौतम बुद्ध। कौन सा सुमेलित नहीं है आप बताएंगे। गौतम बुद्ध के गोत्र का नाम था, सिद्धार्थ बुद्ध के बचपन का नाम ये तो पता है, बुद्ध संबोधि प्राप्ति यानी कि ज्ञान प्राप्ति के बाद नाम पड़ा, ये भी ठीक है, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा सुमेलित नहीं है बताना है। तो गौतम क्या बुद्ध का गोत्र हमें मिल जाता है?
ठीक है, क्या मिल जाएगा हमें? आंसर है इनमें से कोई भी नहीं। ठीक है, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो भैया ये भी सुमेलित है, ये भी है, ये भी है, कोई भी ऐसा नहीं है जो सुमेलित नहीं हो। ठीक, नेक्स्ट पॉइंट की ओर अब हम देखेंगे यहाँ पर क्या मिलेगा। एक मिनट, यहाँ पर मैं रुको जरा देखता हूँ। चलो चलो अगला पॉइंट मैच करो। सूची एक और सूची दो। महाभिनिष्क्रमण गृहत्याग की घटना कही गई थी, बिल्कुल ठीक हमें मिल जाती है। संबोधि ज्ञान प्राप्ति की घटना कही गई थी, तो भैया ये भी हमें मिल जाती है। धर्मचक्र परिवर्तन सारनाथ का प्रथम उपदेश, ये भी है। महापरिनिर्वाण मृत्यु की घटना, मतलब यहाँ पर तो फिर से ठीक है, एक दो तीन चार, चारों बिल्कुल सही सही हमें मिल जाते हैं। संध्या ने सौ का ये भैया सेंचुरी पूरी कर दी है, बहुत बढ़िया, सही जवाब। सेंचुरी क्वेश्चन के आंसर सबके सही आए हैं, आगे आने आगे वाले क्वेश्चन भी सही होंगे। भगवान बुद्ध ने वैराग्य की भावना चार दृश्यों को देख करके हुई। जब भगवान बुद्ध अपने दोस्त किसके साथ गए घूमने, चन्ना के साथ गए थे महल घूमने, ठीक है, चन्ना के साथ शहर घूमने गए, तो इन्होंने चन्ना को बुलवाया भेजा था, बोला था चन्ना वे घर आ जा रे, आज घूमने चलना है। चन्ना ने मना कर दिया, बोला मैं नहीं जाऊंगा, डराया धमकाया जबरदस्ती लेके गए। चन्ना ने बोला ठीक है मेरे से कुछ मत बोलना जो देखोगे। तो जैसे ही बुद्ध निकले तो बुद्ध ने क्या देखा, एक बूढ़ा इंसान देखा, बिल्कुल ठीक है, एक बीमार देखा, एक डेड बॉडी देखी, एक सन्यासी देखा, और इन चारों को देखने के बाद गौतम बुद्ध ने कहा दुनिया में तो दुख ही दुख है, ठीक है, इस दुनिया में कितना दुख है, मेरा दुख तो बिल्कुल कम है। ऐसी कुछ इन्होंने बातें कही और ये निकल गए, अपने घोड़े को उठाया, रातों रात भाग गए उनतीस साल की अवस्था में और संन्यास ले लिया। अगला पॉइंट है, गौतम बुद्ध ने सबसे ज्यादा उपदेश कहाँ पर दिए थे? गौतम बुद्ध ने सबसे ज्यादा उपदेश कहाँ पर दिए थे? आंसर क्या मिलेगा? चलो आंसर देख लेते हैं, वो है श्रावस्ती में सबसे ज्यादा उपदेश दिए, जो कि कहाँ मिल जाता है हमें? कौशल। और कौन था यहाँ पर दोस्त इनका? प्रसेनजीत दोस्त था, जो यहाँ का राजा हमें मिल जाता है, उसके साथ या उसको सबसे ज्यादा उपदेश दिए इसने। अगला पॉइंट, बुद्ध चरित्र, जिसे बौद्ध धर्म का रामायण कहा जाता है, बुद्ध चरित्र जिसमें स्वयं भगवान गौतम बुद्ध की जीवनी कही जाती है, किसने लिखने का काम किया था? आसान सा क्वेश्चन है, बताओगे आंसर। अश्वघोष, वसुमित्र, बुद्ध घोष, नागार्जुन।
<laughs> चलो जी, बढ़िया बात है। बताइए आंसर क्या मिलेगा? बिल्कुल सही जवाब है। आंसर है अश्वघोष ने लिखा था ये। अश्वघोष की दो किताबें और लिख लेना, दो इन्होंने नाटक लिखे थे, एक था सरीपुत्र प्रकरण और एक नाटक था जिसको नाम दिया गया था सौंदरानंद। ठीक है, अगला पॉइंट आगे कंटिन्यू करते हैं। महाविभाष शास्त्र के रचयिता कौन थे? अच्छा हुआ मैंने पुराने क्वेश्चन में नहीं बताया, वरना गड़बड़ हो जाती। वसुमित्र, असंग, नागार्जुन, अश्वघोष। महाविभाष सेशन पसंद आया तो फटाफट से लाइक अपने दोस्तों को तक शेयर कर दो। जल्दी जल्दी चलेंगे, थोड़ा पाँच एक मिनट सेशन ज्यादा खिंच जाएगा तो भाई एडजस्ट कर लेना। महाविभाष शास्त्र के रचयिता वसुमित्र हमें मिल जाते हैं, जो चौथी बौद्ध संगति के अध्यक्ष हमें मिल जाते हैं। क्या लिखा था इन्होंने? महाविभाष सूत्र लिखने का या शास्त्र लिखने का काम किया था। ठीक है, अगला पॉइंट, कौन सी बौद्ध रचना गीता के समान पवित्र मानी जाती है? कौन सी बौद्ध रचना गीता के समान पवित्र मानी जाती है? जातक, धम्म पिटक, धम्म पिटक या बुद्ध चरित। गीता के समान पवित्र माने जाने वाली रचना कौन सी हमें मिल जाती है? आंसर की बात करेंगे। चलिए, तो आंसर हमारे पास मिल जाता है धम्मपाद। आंसर क्या मिलेगा? धम्मपाद गीता के समान पवित्र मानी गई है। क्यों? क्योंकि इसमें क्या बताया गया है? इसमें नैतिक उपदेशों का संग्रह किया गया है। जो गौतम बुद्ध ने अपने नैतिक उपदेश दिए थे, उन उपदेशों को एक जगह लिखा गया है। ठीक है, ये पॉइंट यहाँ पर ध्यान रखते हुए चल लेना। ठीक, चलिए अगला पॉइंट हम बात कर लेते हैं। अगला प्रश्न है, बौद्ध धर्म में बोधिसत्व यानी कि भविष्य के बोधिसत्व किसको माना गया है? बताइए। यानी कि एक तरीके से जब भविष्य के बोधिसत्व की बात करते हैं तो ये अवतार की बात कर रहा है, और बौद्ध धर्म में जो अवतार होने वाला है वो क्या है? मैत्रेय अवतार होने वाला है, ये बात मानी गई है। ठीक है, क्या मानी गई है? मैत्रेय संस्कृत। ठीक है, ये बात मानी गई है कि बौद्ध परंपरा के अनुसार बौद्धित्व मैत्री बोधिसत्व है जो भविष्य पर अवतरित होंगे और बुद्ध बुद्धत्व को प्राप्त करके विशुद्ध शुद्ध बौद्ध बौद्ध धर्म की स्थापना उसकी शिक्षा लोगों को देंगे। किसके समय पर बौद्ध धर्म दो स्वतंत्र संप्रदाय हीनयान और महायान में टूट गया था?
हीनयान महायान में कब टूट गया था हमारा बौद्ध धर्म? तब आंसर क्या देखेंगे हम? बौद्ध धर्म जो हीनयान और महायान में टूट गया था उसका सही जवाब मिल जाता है, वो है चौथी बौद्ध संगति कनिष्क के समय में। चौथी बौद्ध संगति के बाद ये टूट गया था, ठीक है। अगला पॉइंट, योगाचार और विज्ञानवाद के प्रतिपादक कौन थे? ये नया क्वेश्चन है आप लोगों का। योगाचार मतलब जो योग की बात कर रहा है और विज्ञानवाद मतलब विज्ञान के अनुसार चीजों को देखने की बात कर रहा है, परख करके मानने की बात कर रहा है, ठीक। तो कौन इसके प्रतिपादक थे? तो सही जवाब हमें क्या मिल जाएगा? ठीक, सही जवाब हमें मिलता है वो है मैत्रेयनाथ। सही जवाब क्या मिल जाता है? वो है मैत्रेयनाथ। आंसर ध्यान रख लेना। अगला पॉइंट मैच करिए, व्रजपाणी और पद्मपाणि, मंजूश्री, अमिताभ कौन किससे संबंधित हमें मिलने वाला है? कौन किससे संबंधित हमें मिलने वाला है? आंसर पूजा चौहान जी ने बताया था, पुराने वाले का बी। चलो भाई बहुत बढ़िया। सुजाता 1788, रितु <laughs> मस्त नाम रखते हो भाई तुम्हें। आंसर बिल्कुल ठीक है, एक दो तीन चार, डायरेक्ट डायरेक्ट मैथ है। व्रजपाणी इंद्र के समान एक देवता है, पद्मपाणि अवलोकितेश्वर मिलता है, मंजूश्री बौद्ध बुद्धि के को प्रखर करने वाले देवता है और अमिताभ स्वर्ग के देवता कहे गए थे, ठीक। अगला, भारत में दक्षिण की ओर अनेक देशों में बौद्ध धर्म का प्रचार कौन सा संप्रदाय का प्रचार हुआ था? तो अब चीजें ध्यान रखो, अगर हम भारत की बात करते हैं तो एक तो उत्तर की ओर प्रचार हुआ और दक्षिण की ओर प्रचार हुआ। उत्तर की ओर जो प्रचार हुआ वो कौन सा वाद था? हीनयान था या महायान था? क्या मिलेगा आंसर इसका? एक सौ चार नंबर, सॉरी एक सौ दस नंबर क्वेश्चन का आंसर। फटाफट से आंसर भी बताना यार आप लोगों को, और सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक कर दो सेशन को। आंसर हमारे सामने आ चुका है और वो है ए, हीनयान। तो ध्यान रखो, नीचे की तरफ हीन थे, ऊपर की तरफ महा था, तो इसलिए ये महायान बन गया और इसीलिए ये हीनयान हो गया, ठीक है। हीन क्या था? नीचे की ओर, ऊपर की ओर महायान हमें मिल जाता है, ठीक। अगला पॉइंट, भारत से उत्तर की ओर लो, इसका तो आंसर अभी अभी मैंने बता ही दिया है। उत्तर की ओर जो प्रचार हुआ था वो महायान का हो रहा है, आंसर बिल्कुल सही है। अगला पॉइंट देखेंगे, बौद्ध धर्म का मूल आधार क्या था? चार आर्य सत्य थे, अष्टांगिक मार्ग या त्रिरत्न। क्या हमें सही जवाब मिलेगा इसका? बौद्ध धर्म का मूल आधार क्या मिलता है?
बौद्ध धर्म का आधार क्या था? चलो आंसर देखेंगे। बौद्ध धर्म का आसा आधार है चार आर्य सत्य। उसके बाद बौद्ध धर्म में अष्टांगिक मार्ग दिए गए और फिर त्रिरत्न बने थे। ठीक है, आंसर ए आपको मिलेगा, चार आर्य सत्य जो भगवान बुद्ध ने ज्ञान की प्राप्ति होने के बाद बताए थे। अगला पॉइंट है, बौद्ध धर्म में त्रिरत्न क्या बताता है? सत्य, अहिंसा, दया, प्रेम, करुणा, क्षमा, बुद्ध, संघ, धम्म, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक और सूत पिटक। बताओ क्या कहलाएगा यहाँ पर? 113 नेहा ने बताया सी, शिवा ने, शिव ने बताया A, Shivangi C, Amrita C, okay. तो बिल्कुल सही, विटामिन सी तो सी सही बोल रहे हो, सी, बुद्ध, धम्म और संघ, सही जवाब सी। अगला पॉइंट सी <laughs> कितने सी सी हो गए हैं? बौद्ध धर्म को भारत में अंतिम राजकीय संरक्षण, देखो जैन धर्म को गुजरात के चालुक्य ने दिया था, अभी अभी हमने पढ़ा था ना, क्या पढ़ा था? जैन धर्म को दिया था गुजरात के चालुक्य राजाओं ने। तो बौद्ध धर्म को किसने क्या दिया? संरक्षण देने का काम किया था। तो आंसर देखेंगे वो है ए, वो है बंगाल के पाल राजाओं ने। धर्मपाल याद हो गया है, विश्वविद्यालय कौन सा? विक्रमशिला विश्वविद्यालय। ठीक है, अगला पॉइंट आगे कंटिन्यू करता है, मैच करो फटाफट से। सूची एक और सूची दो, बौद्ध शिक्षा केंद्र संस्थापक नालंदा का किसने बनवाया था? नालंदा कुमार गुप्त ने बनवाया, बिल्कुल ठीक है। विक्रमशिला धर्मपाल ने बनवाया, बिल्कुल ठीक है। तो पहले का पहला मिल जाता है और तीसरे सी का तीसरा मिलता है आंसर, बिल्कुल पहला ए आंसर बिल्कुल सही जवाब आपको मिल जाता है। अगला पॉइंट, अनेकांतवाद, कल ही बात हुई थी अनेकांतवाद, जिसको हम क्या बोलते हैं, श्यावाद भी कहा जाता है। अनेकांतवाद, शाहवाद किसका केंद्रीय सिद्धांत का दर्शन है? तो कल बात हुई थी, याद करो, जैन धर्म से संबंधित अनेकांतवाद हमें मिलता है ये। ठीक है, अगला पॉइंट, महान धार्मिक घटना महामस्तकाभिषेक निम्नलिखित में से किससे संबंधित और किसके लिए की जाती है? अभी अभी बात हुई थी महामस्तकाभिषेक बाहुबली, क्या बात हुई थी? यही तो बात हुई थी। 117 नंबर क्वेश्चन, समझ में आ गया पॉइंट। आंसर है ए, बाहुबली या गोमतेश्वर जिसको बोला जाता है, गोमतेश्वर बाहुबली, क्या बोलेंगे हम उसको? गोमतेश्वर बाहुबली, वरना क्या नाम था?
अमरेंद्र बाहुबली हैं, उसका बेटा महेंद्र बाहुबली। चलिए अगला, जैनियों को विश्वास है कि जैन मत 24 तीर्थंकरों की शिक्षा का परिणाम है। इस कथन के आ, इस कथन के आलोक में निम्नलिखित में से कौन सा एक वर्धमान महावीर के विषय में सही है? ठीक है, काफी छोटा दिख रहा होगा, क्यों क्यों दिख रहा है भैया? क्योंकि सारा का सारा एक पेज पर नहीं आ रहा था, इसलिए थोड़ा छोटा हो गया, थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे आप वीडियो को पॉज करके बाद में देखना। महावीर स्वामी के विषय में कौन सा सही है? सी सही है, वो अंतिम और चौबीसवें तीर्थंकर थे, इसलिए नए धर्म का संस्थापक तो नहीं माना गया था, बल्कि वर्धमान धार्मिक संस्थापक संप्रदाय का सुधारक माना गया था। ठीक है, चलो अगला पॉइंट हम बात कर लेते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। ठीक, वह आद्यत बौद्ध साहित्य जो बुद्ध के विभिन्न जन्मों की कथाओं के से संबंधित है। तो फिर से वही पुराना क्वेश्चन, लेकिन दूसरे तरीके से पूछा गया है। बौद्ध धर्म, ठीक है, बौद्ध धर्म की कथाओं से संबंधित, गौतम बुद्ध के जन्मों से संबंधित है जातक कथा। क्या बताया था, कितने जन्म गौतम बुद्ध के? 550 जन्म। और स्वयं बुद्ध का कौन सा जन्म? पाँच सौ इक्यानवा इक्यावनवा जन्म मिलता है। ये अगला पॉइंट है, फटाफट सेशन को लाइक करना, सेशन पसंद आ रहा है तो। ठीक, जैन धर्म के अनुसार सृष्टि की रचना और पालन पोषण किसने किया था? ठीक है, जैन धर्म के अनुसार क्या है ये? ये एक सार्वभौमिक सत्य से हुआ था, सार्वभौमिक सत्य से हुआ था। विधान, आस्था, आत्मा कुछ नहीं, जो है वो सत्य है। ठीक है, अगला पॉइंट की बात करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध पवित्र स्थल निरंजना नदी के किनारे पर स्थित है? तो निरंजना नदी के किनारे पर पीपल के पेड़ के नीचे कहां पर बौद्ध गया में भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हो रही है। आंसर ए आ चुका है। नेक्स्ट पॉइंट की ओर चल रहे हैं। गौतम बुद्ध का गुरु कौन बना था? भैया गौतम बुद्ध के दो गुरु बने थे। सबसे पहले गुरु डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी बने थे और दूसरे गुरु कौन बने थे? वो रुद्रक रामपुत नाम के व्यक्ति बने थे। आंसर बी आ चुका है यहाँ पर। ठीक, क्लियर यहाँ तक का पॉइंट। अगला पॉइंट, प्राचीन भारतीय इतिहास के संदर्भ में कौन सा बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों में समान रूप से विद्यमान था? क्या थे? दोनों धर्म तप और भोग की अति का परिहार करते थे, बोलते थे बहुत ज्यादा तपस्या, बहुत ज्यादा भोगना ये गलत है। वेद प्रमाण के प्रति अनास्था हुआ करती थी, कर्म कांडों की फलवत्ता का मतलब कर्मकांड हवन कुंड का मना करना, मना किया गया था। बताइए क्या यहाँ पर सही जवाब होगा इसका? क्या सही जवाब होगा इसका?
चलो तो आंसर देख लेते हैं हम, इसमें क्या हमें मिलेगा। आंसर देख लेते हैं, कौन सा समान रूप से विद्यमान था, तो वो था आंसर दो और तीन दोनों। आंसर क्या है? दो, वेदों के प्रति अनास्था, कर्मकांडों को रोकना, तप और भोग का अति परिहार, ये इस बारे में इन्होंने कुछ नहीं कहा था। ठीक है, अगला प्रश्न, अगले पॉइंट की ओर चलेंगे, देखेंगे आंसर क्या होगा। भगवान बुद्ध की प्रतिमा कभी-कभी एक हस्त मुद्रा युक्त तो दिखाई देती है, मतलब ऐसे करके वो दिखाई दे जाते हैं आपको, जिसे भूमि स्पर्श मुद्रा कहा जाता है। एक हाथ इस तरीके से और दूसरा हाथ नीचे की ओर, ठीक है, तो एक जमीन को टच करता हुआ दिखाई देता था। ये किसका प्रतीक है? ये किसका प्रतीक है? ठीक, तो आंसर की बात करेंगे, आंसर है डी पॉइंट। इस संदर्भ में ए और बी दोनों कथन सही है। मार पर दृष्टि रखने एवं अपने ध्यान में विघ्न डालने से मार को रोकने के लिए बुद्ध ने धरती का आवाहन किया था। मार के प्रलोभन के बावजूद अपनी शुचिता और शुद्धता का साक्षी होने के लिए बुद्ध ने धरती का आवाहन किया था। ये दोनों हमें यहाँ पर मिल जाते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न, राजगृह, वैशाली और पाटलिपुत्र निम्नलिखित में से कौन सी एक समानता है? स्थिरवादियों का पाली धर्मसूत्र वहां संकलित हुआ। अशोक के प्रमुख शिलालेख पाए गए थे। ये स्थान महासंधिकों के बौद्ध स्तूपों के संकलन से संबंधित है। ये वे स्थान है जहां पर बौद्ध संगतियां हुई थी। क्या रहेगा इसका सही जवाब? तो आंसर देख लेते हैं। आंसर है डी, ये वो स्थान है जहां पर बौद्ध संगतियां हुई थी। ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा पॉइंट है, कॉमन कॉमन सा। ठीक है, भगवान बुद्ध ने जीवन के अंतिम ऋतु कहाँ पर बिताई थी? आखिरी जो बारिश देखी थी उन्होंने कहाँ देखी थी? कुशीनगर में, क्योंकि कुशीनगर में ही तो मृत्यु हो गई थी। अगला पॉइंट, अशोक राम विहार निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो अशोक राम विहार कहाँ है? पाटलिपुत्र में हमें मिलता है। अशोक राम विहार कहाँ मिलता है? पाटलिपुत्र में। महावीर स्वामी ने भिक्षुणी संघ की प्रधान कौन थी? तो आंसर आ जाएगा वो है चंद्रना। आंसर क्या है? चंद्रना। ठीक, और आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, नयनार कौन थे? नयनार हमें मिल जाते हैं, वे अग्रणीय शिव भक्त थे। और अलवार कौन थे? तो अलवार दक्षिण भारत में कौन मिल जाते हैं? विष्णु भक्त मिल जाते हैं। ठीक है, नयनार और अलवार ये दक्षिण भारत से संबंध रख रहे हैं। ठीक, अगला पॉइंट है, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न में कौन सा शामिल नहीं है? तो बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि। तो बुद्ध, धम्म और संघ है, मध्य मार्ग शामिल नहीं हमें मिल जाता है। ठीक है, इसको ठीक कर लेना <laughs> इसे ठीक कर लेना। आंसर आपको क्या मिलेगा? डी, डी सही जवाब आपको मिल जाएगा।
ठीक, चलो अब अगला पॉइंट देखते हैं। तो अगले पॉइंट में यही है कि जब आप कोड यूज करेंगे तो आपको एम एस एम का इस्तेमाल करना है, टेन परसेंट डिस्काउंट के लिए कॉइन का इस्तेमाल करना है। दो साल का सब्सक्रिप्शन आपको क्या मिलने वाला है, केवल बहुत ही कम प्राइस में मिलने वाला है, ठीक है, चालीस सौ के अंडर अंडर में मिल जाएगा ये, ठीक। तो कोड आपको पता है। सेशन पसंद आए तो सेशन को लाइक शेयर करना। कल हम क्या पढ़ेंगे, कल हम मौर्य वंश के बारे में पढ़ेंगे, तो पढ़ के आना, देखते हैं आप कितना अच्छा कर पाते हो, ठीक है। तो बाकी कल करते हैं, तब तक के लिए यही कहूंगा कि ध्यान रखो अपना, कमेंट करके वीडियो कंप्लीट होने के बाद जरूर बताना कि सेशन कैसा लग रहा था, और घर पर रहो, स्वस्थ रहो, सुरक्षित रहो, गर्म पानी पीते हुए रहिए। Have a nice day, take care and bye bye. Unacademy app पर रात को आठ बजे थ्योरी क्लास चल रही है ज्योग्राफी की, आना मत भूलना। Okay bye.